तो आज की क्लास में हम बात कर रहे हैं फ़िल्टर data. फ़िल्टर data के बारे में आपके साथ डिस्कस करेंगे कि किस तरह से data को फ़िल्टर किया जाता है। बहुत छोटा सा टॉपिक है, हम इस टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। देखिए, फ़िल्टर तीन कैटेगरी का होता है। फ़िल्टर तीन कैटेगरी का होता है। पहला कैटेगरी आता है टेक्स्ट, दूसरा आता है नंबर, तीसरा आता है डेट। अब कैसे पता चलेगा कौन सा कैटेगरी है? तो कैटेगरी मतलब जिस कॉलम के अंदर जो डेट data डाला हुआ है, जैसे इसके अंदर डाला हुआ है टेक्स्ट, क्या डाला हुआ है? टेक्स्ट। इसका मतलब ये हुआ कि ये टेक्स्ट कैटेगरी का हुआ। नंबर डाला हुआ है तो नंबर कैटेगरी का होगा, और डेट टाइम डाला है तो डेट कैटेगरी का होगा। चलिए टेक्स्ट से शुरू करते हैं। जैसे हम फ़िल्टर लगाते हैं यहाँ से, यहाँ पे गए फ़िल्टर लगा दिए, इसका शॉर्टकट होता है कंट्रोल शिफ्ट एल। उसके बाद मैं यहाँ पे मान लीजिए कि मैंने सेलेक्ट कर लिया यहाँ पे डायरेक्ट, तो यहाँ पे सिर्फ़ डायरेक्ट का ही टोटल दिखेगा, या ऑनलाइन सेलेक्ट कर लिया है, कुछ सेलेक्ट कर लिया उसी का दिखेगा रेट। ओके, लेकिन इसी के अंदर कुछ ये भी होते हैं, जैसे कि अगर हम यहाँ आते हैं इस सिटी वाले फ़िल्टर में, तो फ़िल्टर बाय टेक्स्ट आपको दिख रहा होगा, टेक्स्ट फ़िल्टर यहाँ पे।
हम्म हम्म हम्म
तो इसमें कंडीशन लगाते हैं कि equal, does not equal, begin with, end with, contain. जैसे मैंने कंटेन में डाल दिया दिल्ली, तो यहाँ दिल्ली और न्यू दिल्ली दोनों का टोटल फ़िल्टर आपको दे देगा, क्योंकि हमने क्या किया, कंटेन किया यहाँ पे। डज नॉट कंटेन, मुझे दिल्ली के अलावा सब कुछ चाहिए, तो दिल्ली और नॉ दिल्ली के अलावा सब कुछ यहाँ पे आएगा। तो इस तरह से कंडीशंस आप यहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ से क्लियर करें तो क्लियर हो जाता है। और यहाँ पे एक और आता है फ़िल्टर बाय कलर, आप कलर के हिसाब से भी फ़िल्टर लगा सकते हैं। तो फ़िल्टर बाय कलर यहाँ पे कर सकते हैं। आइकन है आपको तो फ़िल्टर बाय आइकन भी कर सकते हैं यहाँ पे। तो फ़िल्टर बाय कलर के अंदर ही आइकन्स भी आएगा, आइकन्स के लिए अलग नहीं दिया हुआ है। जैसे मैंने यहाँ पर बिलो सेलेक्ट कर लिया, सारा बिलो दिख रहा है। <coughs> क्लियर कीजिए, क्लियर हो जाएगा। और हम एक बार में कई सारे फ़िल्टर लगा सकते हैं। जैसे मुझे ऑनलाइन के अंदर मैंने सेलेक्ट करना है इसको सिटी को, तो मैंने मान लीजिए ऑनलाइन सेलेक्ट किया और इस ऑनलाइन के अंदर मान लीजिए मुझे सेलेक्ट करना है सिटी दिल्ली को, तो हमने दिल्ली को सिलेक्ट कर लिया, तो यहाँ दिल्ली का data आ गया। इसके अंदर मुझे कैश सेलेक्ट करना है, तो देखिए कैश को अनचेक कर दिया तो कैश आ गया। फिर उसके अंदर हमें मान लीजिए एनजीओ सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे आपका एनजीओ का data आ जाएगा। ठीक है, तो गवर्नमेंट सेलेक्ट कर लिया, माफ कीजिएगा, मुझे एनजीओ सेलेक्ट करना है, एनजीओ का data आ जाएगा। अब यहाँ पे मैं यहाँ से मुझे क्लियर करेंगे तो ये पूरा फ़िल्टर क्लियर नहीं हुआ, इस कॉलम का फ़िल्टर क्लियर हुआ। ठीक है, और data में फ़िल्टर लगा हुआ है, ये कैसे पता चलता है? ये जो आपका जो रो नंबर है ये हो जाते हैं ब्लू। क्या हो गया? ब्लू हो गया। तो ब्लू है इसका मतलब है कि ये data हमारा फिल्टर्ड है। उसके बाद हम बात करते हैं नंबर फिल्टर्स की। तो मैं यहाँ से क्लियर करता हूँ। नंबर फिल्टर, अगर इसमें नंबर डला है तो एक तो यहाँ से अपने नंबर को सिलेक्ट कर सकते हो, नंबर को सर्च कर सकते हो। यहाँ पे नंबर फिल्टर में आते हैं कंडीशन कि इक्वल टू कोई particular number does not equal to उसके अलावा सारा नंबर, ग्रेटर देन, मैंने यहाँ पे बोला कि ग्रेटर देन ट्वेंटी फिफ्टीन सेलेक्ट कर लिया, तो फिफ्टीन से ऊपर वाला जो भी नंबर है सारा का सारा नंबर सिलेक्ट यहाँ पे हो गया। उसके अलावा यहाँ पे आपके सामने आता है greater than equal to, less than, less than equal to, between, top ten. आपने टॉप टेन सेलेक्ट कर लिया तो आपका हाईएस्ट टॉप टेन सेलेक्ट हो जाएगा, लेकिन नंबर रिपीटेड है तो कई सारे दिख रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद डेट की बात करें तो एक तो डेट आपका इस तरह से ईयर वाइज जो है ग्रुप होके आएगा। क्या होके आएगा? ग्रुप होके, क्लब होके ईयर वाइज आएगा इस तरह से, ईयर वाइज इस तरह से क्लब होके आएगा। उसके बाद यहाँ अगर एक ईयर अनचेक कर दोगे तो हो जाएगा। ईयर के अंदर आप देखो मंथ होगा, मंथ के अंदर आपका डे होगा और टाइम वगैरह भी है तो आवर मिनट सेकेंड भी इसके अंदर आएगा। डेट फिल्टर पे आते हैं तो कुछ बड़ा सा ही फिल्टर आपको दिखेगा, जैसे कि इक्वल, कोई पर्टिकुलर डेट को सिलेक्ट करना है तो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। उसके अलावा नीचे system डेट से टुमारो, टुमारो पे क्लिक किया तो कल के डेट हाईलाइट हो गई, सिलेक्ट हो गई ऑटोमेटिकली system डेट के अकॉर्डिंग। ऐसे ही today, this week, next week, this month, next month, last month, this quarter, next quarter, last quarter, next year, this year और last year, year to date, मतलब 1 जनवरी 2022 से आज तक की डेट पूरा आपको दिख जाएगी, जो भी होगा इसके अंदर। उसके बाद यहाँ पे आपका आता है ऑल डेट पीरियड। जैसे मान लीजिए मैं कई साल का data है तो मैंने क्वार्टर वन सेलेक्ट कर लिया तो जितने साल का data है सबका क्वार्टर वन यहाँ पे सिलेक्ट हो गया। दो हजार तेईस और चौबीस का देखते हैं, पच्चीस का क्वार्टर वन सिलेक्ट हो गया। तो जो पीरियड सिलेक्ट करेंगे उसी पीरियड का डेट आपका यहाँ सिलेक्ट हो गया है। सिंपल, ओके, क्लियर इसमें कोई डाउट? तो फिल्टर के बाद हम बात करते हैं फाइंड एंड सिलेक्ट।
नहीं सर, क्लियर है।
आप तो ये फाइंड एंड सिलेक्ट इसे बताने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ से कोई चीज को ढूंढ सकते हो। उसके बाद आप इसको रिप्लेस से रिप्लेस कर सकते हैं। यहाँ पे कंडीशन है जैसे कि मैच केस, आप बड़े छोटे का फर्क रखना चाहते हैं, एंटायर सेल कंट्री, जैसे मैं दिल्ली सेलेक्ट करता हूँ तो दिल्ली न्यू दिल्ली दोनों को ढूंढ देगा ना। मैं बोलता हूँ नहीं सिर्फ दिल्ली होना चाहिए तो दिल्ली आएगा। रो वाइज सॉर्ट करना है या सर्च करना है या फॉर्मूला वाइज सॉर्ट सर्च करना है, रिप्लेस करना है, सारा आता है। उसके बाद जैसे न्यू दिल्ली में हमें वो चाहिए जिसपे कलर हो, तो फॉर्मेट में जाके आप कलर चूज कर सकते हो, फिल में जाके कि भाई कि न्यू दिल्ली जिसका कलर येलो है वही दिखना चाहिए, ठीक है ना। तो इस तरह से फाइंड कर सकते हैं। फाइंड के बाद यहाँ आता है आपका go to special. Go to से आप जा सकते हो कहीं जगह पे, जैसे मैं चाहता हूँ कि ए दो टू हंड्रेड पे चला जाओ तो ये चला जाएगा। जैसे यहाँ से भी हम जा सकते हैं, गो टू का काम ये भी करता है। लेकिन गो टू स्पेशल है, गो टू आप देखेंगे यहाँ पे go to special, go to special का यूज होता है कि आप क्या सिलेक्ट करना चाहते हैं। इससे पहले के क्लासेस में भी इसको मैंने यूज करके दिखाया है आपको कि यहाँ पे मुझे चाहिए कंटेंट सेलेक्ट करना चाहता हूँ। कंटेंट में कौन सा, तो मैं चाहता हूँ जिसमें नंबर हो, टेक्स्ट ना हो, फॉर्मूला ना हो, एरर ना हो, वो आपको यहाँ देखिए सिलेक्ट हो गया, सिर्फ नंबर को सिलेक्ट किया इसने, ठीक है। तो इस तरह के पर्टिकुलर पार्ट को सिलेक्ट करने के लिए हम गो टू स्पेशल का इस्तेमाल करते हैं। जैसे ब्लैंक को सिलेक्ट करना है, करेंट रीजन करना है, करेंट एरे करना है, पिक्चर्स वगैरह है कोई, या ऑब्जेक्ट है जैसे कि पिक्चर हो गया, सैप्स हो गया, ग्राफ हो गया, उसको सिलेक्ट करना है, लास्ट रो पे जाना है, विजुअल सेल्स ओनली पे लेना है। हाँ, विजुअल सेल्स का एक अच्छा खासा यूज होता है। क्या होता है कि कई बार हमारे पास कुछ नंबर्स या कुछ data आता है, मान लीजिए फिल्टर लगाते हैं, कुछ लगाते हैं तो data हो जाता है हाई। जैसे मैंने कुछ data वो कर दिया यहाँ पे हाइड। हाइड करने के बाद अब इसको कॉपी करके कहीं पेस्ट करते हैं तो देखिए पूरा data पेस्ट हो रहा है। मुझे चाहिए सिर्फ विजुअल data, तो यहाँ पे हम जाते हैं यहाँ पे गो टू स्पेशल और सेलेक्ट करते हैं विजुअल सेल्स ओनली, देन इसको कॉपी देन पेस्ट, ठीक है, कॉपी एंड पेस्ट, समझ गए।
ठीक है सर।
ये था हमारा
फ़िल्टर।
फिल्टर का टॉपिक, फिल्टर का टॉपिक। अब हम बात करते हैं एनालाइज, एनालाइज data. देखिए एनालाइज data अगर आपके पास लेटेस्ट Excel है तो एनालाइज data आपका मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा लेटेस्ट Excel. जैसे आपके पास ये data आया, अब इस पे आपको एनालाइज करके कुछ बनाना है, आपको समझ में नहीं आ रहा है क्या होगा, कैसे होगा, क्या नहीं होगा, तो सिंपल सा data आओ कीजिए, सेलेक्ट गो टू एनालाइज। अब एनालाइज में इसने कुछ ऐसे चीजें दे दी है कि क्या आपको इस तरह का रिपोर्ट चाहिए? नहीं, मुझे नहीं चाहिए। क्या इस तरह की रिपोर्ट चाहिए? क्या इस तरह की रिपोर्ट चाहिए? तो कई सारे रिपोर्ट। इसके अलावा यहाँ देखिए और भी सौ इलेवन आपको यहाँ दिख रहा है, ये आपको दे रहा है। तो आपको इस तरह का रिपोर्ट या चार्ट जो चाहिए सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आप कुछ और भी दे सकते हैं कि how many different category there है, इन हाइट क्वांटिटी, आपने यहाँ पे क्लिक कर दिया, कर दिया इनसाइड क्वांटिटी, तो क्वांटिटी के बेस पे इसने डिफरेंट डिफरेंट पिवट और चार्ट लगा के आपके सामने दे दिया, दे दिया सर।
उसके अलावा मैं यहाँ पे करता हूँ percentage total amount from the sales type, तो यहाँ देखिए आ गया।
ठीक है।
मैं यहाँ पे इंसर्ट करता हूँ तो एक नई सीट में हमारा रिपोर्ट बन के आएगा।
हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ।
और इसमें आप अपने हिसाब से कुछ टाइप भी कर सकते हैं। जैसे हमने लिख दिया यहाँ पे आ, कि सिटीज वाइज टोटल क्वांटिटी, दिख रहा है सर?
हुँ, हुँ। जी हाँ।
सिटी एंड इंडिविजुअल क्वांटिटी, हमने इस पर क्लिक किया, ये आ गया। देखिए दिल्ली, फरीदाबाद दिख रहा है, एवरेज और एवरेज क्वांटिटी और सिटी अमाउंट है, देखिए आ गया। तो यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ पिवट और चार्ट करता हूँ, इंसर्ट करता हूँ, तो ये देखिए पिवट भी लग गया और यहाँ पे चार्ट भी लग गया,
हुँ, हुँ।
ठीक है।
जी हाँ।
तो एनालाइज data करके इसमें और भी बहुत सारी चीजें ढूंढा जा सकता है, लेकिन ध्यान रखिएगा इन आ, कुछ चीजें सर्च कर रहे हैं तो इंटरनेट का कनेक्शन भी होना चाहिए, क्योंकि इंटरनेट से जाता है और भी करके लाता है, इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसको दबा के कीजिए प्रैक्टिस।